पैसे सी पैसे सी जाना नहीं आए हो मेरी जिन्दगी में तुम बहार बहार नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है फिल्मी एवर्ग्रिन के एक और ने विडियो में और आज हम बात करेंगे साल 1996 में बनी धर्मेश दर्शंद्वारा निर्देशित हिंदी भाषा की प्रेम कहानी फिल्म राजा हिंदुस्तानी की तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और विडियो को इंड तक जरूर देखें 15 नवंबर 1996 में रिलीज वी फिल्म राजा हिंदुस्तानी ने बॉक्स ओफिस पर धमाल मचा दिया था महीनों तक इस फिल्म के लिए थियेटर हाउसफुल थे बॉलिवुड के सुपरस्टार आमिर खान की बहतरीन फिल्मों की बात करें तो उसमें उनकी फिल्म राजा हिंदुस्तानी का नाम जरूर आएगा इस फिल्म में उनके अपोजिट एक्टरस करिश्मा कपुर नजर आई थी फिल्म में दोनों ने दमदार आक्टिंग की थी इस फिल्म की जबर्दस्त स्टोरी लाइन हो या फिर दमदार आक्टिंग या फिर आज भी याद किये जाने वाले गाने हर चीज ने ओडियन्स का दिल जीत लिया था इसके अलावा फिल्म में एक और खास चीज थी जिसने लोगों का ध्यान अपनी तरफ खीचा था लोगों ने इससे पहले शायद ही इंडियन सिनेमा में ऐसा कुछ देखा था इस फिल्म का चर्चित कि सिंग सिन तो आपको याद ही होगा तो चलिए आज इसी चर्चित सिन से जुरी कुछ बाते बताते हैं फिल्म राजा हिंदुस्तानी ने न सिर्फ करिश्मा कपूर के डुपते करियर को सहारा दिया था बलकि रातो रात उन्हें सुपरस्टार भी बना दिया था इस फिल्म से जुरी हर बात आज भी आज़ियर को अच्छी तरह से याद है फिर चाहे बात करिश्मा कपूर और आमिर खान की दमदार आक्टिंग की हो या फिर इस फिल्म के जबरदस्त गानों की राजा हिंदुस्तानी को उस वक्त की सबसे बोल्ड फिल्म्स में गीना जाता है इस फिल्म के एक किसिंग सीन ने तो इंटरस्ट्री में हंगामा ही मचा दिया था फिल्म में आमिर खान और करिश्मा कपूर की जोड़ी का करीबन एक मिनट लंबा किसिंग था जहां उस दोर में एक रसेच ऐसे सीन करने से बचती थी तो वही करिश्मा कपूर ने एक मिनट लंबा किसिंग सीन देकर तहलका मचा दिया था लेकिन परदे पर देखने में ये सीन जितना जबर्दस्त और आसान लगता था इसके शूटिंग उतने ही मुश्किल थी राजियू मसंद को दिये एक पुराने इंटर्वियू में करिश्मा कपूर ने इस किसिंग सीन को याद करते हुए बताया था कि इसे शूट करने में उनकी और आमिर खान की हालत खराब हो गई थी एक मिनट का सीन शूट करने से पहले दोनों ही काफी घबराय हुए थे शूट के समय वहां काफी लोग मौशूद होते हैं ऐसे में कैमरे के सामने एक परफेक्ट शॉट देना काफी कढ़िन काम होता है किसिंग सीन आज के समय में भले ही आम बात हो गई हो लेकिन आज से 27 साल पहले एक मिनट तक होठो पर किस करना आम बात नहीं थी उस दौर में इंटिमेट सीन को काफी गंफेरता से लिया जाता था लेकिन यह स्क्रिप्ट की डिमांड थी इसलिए दोनों को ऐसा करना परा दोनों के बीच का यह किसिंग मॉमेंट उटी की खुबसूरत पहारियों में भारी बारिश के बीच फिलम आया गया था इस दोरान फर्वरी के महीने की कराके की ठंड ने उन्हें बेहाल कर दिया था उस दोरान उटी में उमीद से काफी ज़ादा ठंड पड़ रही थी कराके की ठंड तेज चलती ठंडी हवा और जमा देने वाले ठंडे पानी के बीच इस जोडी को ये सीन शूट करना था इस सीन को शूट करने में तीन दिनों का समय लगा था और करीवन 47 रिटेक लेने पड़े थे इस सीन के दौरान आमिरखान और करिश्मा कपूर बस यही सोचते कि कैسे भी जल्द से जल्द इस सीन की शूटिंग खतम हो जाये तीन दिनों तक कड़ी मसकत करने के बाद जब डारेक्टर को परफेक्ट शॉट मिला तो आमिर खान और करिश्मा कपूर की खुशी का ठिकाना नहीं था उस वक्त ये अक्टर सुबस 7 बचे से शाम 6 बचे तक शूट किया करते थे करिश्मा कपूर कहती हैं कि उस तोरान इतने मुश्किल हालातों में फिल्द शूट करना भी एक अलग अनुभव था तो दोस्तों उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी बाकी और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें